बिहार में शराबबंदी के बाद अवैध रूप से शराब बनाने का सिलसिला लगातार जारी है। इस बीच लोगों को इसकी ऐसी लत लगी है कि जहरीली शराब पीने से कई मौतों के बावजूद लोगों में जागरूकता नहीं है। दरअसल दियारा क्षेत्रों में मद्य निषेध विभाग की टीम लगातार देसी शराब बनाने वाले लोगों पर शिकंजा कसते नजर आ रही है। इसके दौरान एक कारखाने को भी जब्त किया गया है, जिसमें जांच करने पर कई खुलासे हुए हैं। पटना के नदी थाना क्षेत्र जेटली में 8 पीएम का पाउच बनाने वाले अवैध शराब के कारखाने को जब्त किया गया है। इस कारखाने से 8 पीएम का डब्बा समेत इसे पैक करने के लिए मशीन, बोतल, रैपर बरामद किए गए। यही नहीं, यहाँ पर इस इपप्रीट और व्हिस्की बनाने वाले जो केमिकल होते हैं वो भी बरामद किया गया है। बता दें कि शहरी क्षेत्रों में सबसे ज्यादा शराब बिकने वाला ब्रांड 8 पीएम टेट्रा पाउच देखा जाता है, तो वहीं अवैध तरीके से शराब पीने वाले लोग भी मानते हैं कि देसी शराब जहरीला होता है और 8 पीएम ब्रांड वाले शराब अंग्रेजी होते हैं, जो कि सूबे में बाहर से मंगवाया जाता है और लोग इसे ओरिजिनल समझकर पी लेते हैं। वहीं अधिकारियों का कहना है कि ये 8 पीएम का पाउच जो सबसे ज्यादा अवैध तरीके से बिकता है, इसी से संबंधित गिरफ्तारियां भी ज्यादा होती हैं। उसे स्पिरिट से बनाई जाती है, जो कि सेहत के लिए खतरनाक और जानलेवा साबित हो सकता है। हालांकि मद्य निषेध विभाग की टीम अभी पूरी छानबीन कर रही है, इसमें कौन-कौन संलिप्त हैं ये जांच के बाद ही पता चलेगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से संजीव कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।